हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सभी। आप सबके लिए आज लेके आ चुके हैं Environmental Science का Previous year paper pattern, जिसमें आपको समझ में आएगा कि सोल के अंदर पेपर पैटर्न कैसे आता है, क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, कितने क्वेश्चंस आते हैं, चॉइस कितनी दी जाती है, क्वेश्चंस का लेवल क्या रहता है और क्वेश्चंस कितने मार्क्स के आते हैं। ये सब आज की video में आपको आज बताने वाले हैं। उससे पहले आप सबको पता होना चाहिए कि आपका ईवीएस का अगर आपके पढ़ना क्या है। सबसे पहले आपको सिलेबस समझा जाएगा कि आपकी कितनी यूनिट्स है और आपको क्या-क्या पढ़ना है। उसके बाद पूरा पेपर पैटर्न समझाया जाएगा। चलिए फिर video आगे बढ़ाते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करते हुए और video को लाइक करते हुए जरूर जाएगा। और अगर आपने हमारा TELEGRAM ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए फिर video को आगे बढ़ाते हैं। Environmental science ability enhancement compulsory course, ये सभी कोर्स के सभी कोर्स जिन्होंने बीकॉम, बीए, ऑनर्स प्रोग्राम जो भी लिया है उन सभी के लिए यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि Environmental Science 1st semester में सभी के पास है। चलिए सबसे पहले आपको सिलेबस का ओवरव्यू दे देते हैं कि अगर आप आखिर आपको पढ़ना क्या है। देखिए ये आपकी सारी यूनिट्स होने वाली है। सबसे पहली unit introduction to environmental science, environmental science है क्या, फिर ecosystem, natural resources, renewable and non renewable resources क्या होते हैं, बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन क्या होता है, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन क्या होता है और पॉल्यूशन एंड प्रैक्टिसेस क्या होता है, और लास्ट आपका human communities and the environmental क्या होता है। ये सारी यूनिट्स, यही आपको पूरा सिलेबस कवर करना है। अगर आपको इसको और डीपली देखना है तो आपको डीपली भी दिखा देता हूँ कि आपको यूनिट 1 में क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले यूनिट 1 में दो लेक्चर्स होने वाले हैं, multi disciplinary nature of environmental studies और स्कोप एंड इंपॉर्टेंस। सेकंड में इकोसिस्टम के बारे में पूछा गया कि इकोसिस्टम क्या होता है, forest ecosystem, grassland ecosystem, desert ecosystem और एक्वेटिक इकोसिस्टम क्या होता है। यूनिट 3 में आ जाते हैं नेचुरल रिसोर्सेज, रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज क्या होते हैं, land resources, deforestation, water, energy resources, इसके बारे में पढ़ना होगा। फिर biodiversity and conservation, level of biological diversity, India is a mega biodiversity nation, theory to biodiversity और इकोसिस्टम एंड बायोडाइवर्सिटी सर्विसेज क्या क्या होती हैं। फिर यूनिट 5 में आते हैं तो पॉल्यूशन के बारे में, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन क्या होता है, न्यूक्लियर हैजार्ड्स क्या होता है और ह्यूमन हेल्थ रिस्क क्या होता है, solid waste management, environmental policies and practices, sustainable sustainable development. आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर इसको कोई नोट, नोट कर लीजिएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ सारा। फिर last unit human communities and the environment क्या होता है, फिर फील्ड वर्क में क्या है, ये सारे इस हिसाब से आप देख लीजिएगा। आपको दिखा दिया पूरे लेक्चर्स। चलिए अब आते हैं सीधे एग्जाम पेपर पैटर्न पे कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। चलिए अब समझते हैं पेपर पैटर्न को अच्छे से। Environmental science ability enhancement compulsory course AECC सब होने वाला है।
अब आते हैं मैक्सिमम मार्क्स के ऊपर, आपका पेपर कितने मार्क्स का आता है। देखिए 75 मार्क्स का आपके पास पेपर आएगा, जिसमें से आपको पाँच क्वेश्चन करने होंगे। मतलब आपको चॉइसेस भी दी दी जा सकती है। अब बात रही चॉइसेस कैसे दी जाएगी। देखिए आपको या तो एक ही क्वेश्चन में दूसरी चॉइस दी जाएगी कि एक ही क्वेश्चन है उनमें दो चॉइस है, उसमें से कोई सा भी कीजिए, या फिर आपको ऐसे चॉइस दी जा सकती है कि सात आठ क्वेश्चन है उनमें से आपको कोई भी पाँच क्वेश्चन करने हैं। कैसी भी चॉइस हो आपको पाँच क्वेश्चन ही करने होंगे, या तो हर क्वेश्चन में चॉइस दी जाएगी या फिर आठ या सात में से आपको कोई भी पाँच क्वेश्चन करने होंगे। यही सोल का हमेशा से पेपर पैटर्न रहा है और इसी के ऊपर वो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है। अब आपको ये तो समझ में आ गया कि क्वेश्चन कैसे कितने आते हैं, पाँच क्वेश्चन आएंगे और हर क्वेश्चन आपका फिफ्टीन मार्क्स कैरी करेगा। हर क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स कैरी करेगा तो आपके टोटल सेवेंटी फाइव मार्क्स होंगे। तो ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि आपका पेपर पैटर्न कैसा आता है, कोर्स स्ट्रक्चर क्या होता है, और आपको मैंने पूरा बता दिया क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं और कितने आते हैं और किस टाइप के आते हैं। अब आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर, जो क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप इनकी अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं तो यही आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यही आपका पेपर पैटर्न है। चलिए पहले क्वेश्चन पे आते हैं, define any five of the following. आपको पास शॉर्ट नोट्स दे दिए हैं, इनमें से कोई से भी सात दिए हैं, कोई से भी पाँच पाँच आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट कोई भी आपको शॉर्ट नोट लिख देना है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है इसके बारे में पढ़ लीजिएगा अच्छे से। फिर आते हैं सेकंड पे फूड चेन क्या होती है, एसिड रेन क्या होता है, बायोमैग्निफिकेशन क्या होता है, जियोथर्मल एनर्जी क्या होती है और इन्वेसिव स्पेसीज क्या होते हैं, और लास्ट ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है। अगर आपने इन्हें अच्छे से पढ़ रखा होगा और समझ रखा होगा तभी आप इनके बारे में लिख पाएंगे। अब देखिए पाँच दे रखे हैं और पंद्रह मार्क्स का है, तो हर एक क्वेश्चन, हर एक शॉर्ट नोट पॉइंट आपका तीन मार्क्स कैरी करेगा। अब तीन मार्क्स कैरी कर रहा है तो आपको कम से कम हाफ पेज का तो लिख के आना ही होगा। ये बात आपको समझ में आ गई। फर्स्ट क्वेश्चन ये हो गया। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, सेकंड क्वेश्चन पे, difference between any three of the following. अब डिफरेंस बिटवीन पूछ लिया कि सोलर एनर्जी क्या होती है, हाइड्रो एनर्जी क्या होती है, प्राइमरी सक्सेशन क्या होता है और सेकेंडरी सक्सेशन क्या होता है। थर्ड, ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है और ओजोन लेयर डिप्लीशन क्या होता है, फॉरेस्ट इकोसिस्टम क्या होता है और पॉन्ड इकोसिस्टम क्या होता है, और fifth, environmental protection act and wild life protection act क्या होता है। इसमें से पांच दिए हैं, इनमें से कोई से भी तीन करना है, इससे अच्छे से कर लीजिएगा। जो जो मैं आपको बता रहा हूँ इनको नोट करके अच्छे से ज़रूर पढ़िएगा क्योंकि ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। तो ये बात आपको समझ में आ गई। ये भी पंद्रह मार्क्स का है। अब आपको इसमें तीन करने हैं तो हर एक पार्ट आपका पाँच मार्क्स का होने वाला है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number three, short note. देखिए शॉर्ट नोट इसलिए पूछे गए हैं ताकि आपका पूरा टॉपिक भी कवर हो जाए और आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी आपको पता चल जाए।
बिश्नोइस ऑफ राजस्थान, उनके ऊपर आ गया शॉर्ट नोट। इको टूरिज्म क्या होता है और रेन वाटर हार्वेस्टिंग क्या होती है और हैबिटेट लॉस एंड बायोडाइवर्सिटी क्या होती है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग क्या होती है, रायो रियो अर्थ समिट 1992 क्या होता है, ग्रीन ऑडिटिंग क्या होता है और नेशनल सोलर मिशन क्या होता है। तो इस शॉर्ट नोट का क्वेश्चन आपके एग्जाम में फंसना गारंटी है, फंसेगा ही फंसेगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके बारे में शॉर्ट नोट लिख देने हैं। अब 5 नंबर का है तो कम से कम आपको एक पेज का तो लिखना ही पड़ेगा। अब आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। इस टाइप के आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि अगर आप कहेंगे सिचुएशन बेस्ड या डायरेक्ट क्वेश्चन या फिर short note. Why is environmental studies considered as a multidisciplinary subject? Explain the importance of this course in providing solution to our environmental problems. What is ecosystem, जो आपको ऊपर सब कुछ सिलेबस में जो बताया वही आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सिलेबस से बाहर कुछ नहीं आएगा, आएगा तो सारा सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन होंगे जिसमें आपको कोई सिचुएशन दी जाएगी, उसको उसके हिसाब से आपको उत्तर देना होगा। Discuss the structure of ecosystem, ये पूछा गया, 8 और 7 दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। 15 नंबर का क्वेश्चन होगा हर, आपको हर बात बताया और इनको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो आप देख लीजिएगा उसके हिसाब से। अब आता है फिफ्थ क्वेश्चन पे। Why is there a need for India to shift from non renewable sources of energy to renewable sources of energy? क्या नीड रही ऐसी इंडिया में कि हम नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज से शिफ्ट होके रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पे चले गए। Add a note on the role of government to the success of this shift of energy. इसके बारे में देखिए, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं और सोल के फेवरेट क्वेश्चन है ये। 10 मार्क्स का पूछ लिया और अगला 5 मार्क्स का। Write a brief note on ecosystem services with suitable example. सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है तो अच्छी बात है आपके लिए। अब आता है क्वेश्चन नंबर 6 पे। देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था 5 क्वेश्चन करने हैं तो उन्होंने 7 या 8 क्वेश्चन दे दिए, उसमें से कोई से भी आप 5 कर सकते हैं, ये भी अच्छी बात है। What were the reason for floods in Jammu and Kashmir in 2015, उसके बारे में बताइए। Differentiate between in situ and ex situ conservation strategies क्या होती है। Briefly explain one successful conservation programme for each of the strategies, ये आपको समझ में आ गया। अब आते हैं सेवन क्वेश्चन पे। Explain briefly the 3 R's principle. 3 R's principle of waste management क्या होता है। Waste segregation is the primary step for efficient solid waste management, yet it is in the inimical practice in India. Justify the statement. 3 R's principle most most important topic है, इसको अच्छे से पढ़ के जाएगा, इसके फंसने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। देखिए, पेपर पैटर्न एक तरीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही होते हैं कि इस टाइप के आपके पेपर पैटर्न आएंगे, क्या लेवल आया आपको समझ में आ ही गया होगा। अब आते हैं एट क्वेश्चन, शायद लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। Explain the role of human communities to safeguard environmental at local level. Explain briefly your views on the preparedness of Delhi state to tackle an earthquake disaster. इसके बारे में बताइए। अब जो भी आपको क्वेश्चन बताएं इनके बाद आंसर तो है, पर आपको खुद समझ के आंसर लिखने पड़ेंगे जब आप पढ़ेंगे। तो आपको समझ में आ गया 8 और 7 15 नंबर, तो यही आपका लास्ट है क्वेश्चन। 8 क्वेश्चन दिए हुए हैं, कोई से भी 5 कर सकते हैं जो आपको सुटेबल लगे, जिनकी आपको पूरी नॉलेज है, तो वही क्वेश्चन अटैम्प्ट करके आइएगा। बाकी आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। चलिए फिर video को ही ख़त्म करते हैं।